हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे और आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class eleventh biology NCERT chapter five में दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है phyllotaxy, या इसको हम हिंदी में पर्णविन्यास कहते हैं। तो देखिए पर्णविन्यास या phyllotaxy होती क्या है, सबसे पहले तो इसकी डेफिनेशन समझते हैं। तो देखिए पौधों के तने एवं शाखाओं पर पत्तियों के विन्यस्त होने का क्रम क्या कहलाता है, पर्णविन्यास कहलाता है। तो देखिए जैसा कि मान लीजिए कोई पत्ती है, तो पत्ती की यदि हम बात करें, पौधे की यदि कोई भी पत्ती है तो वो जाहिर सी बात है कि किसके ऊपर आश्रित रहती है या किसमें विन्यस्त होती है, वो किसमें शाखाओं पर होती है, यानी जो तने होते हैं और उनकी शाखाएं होती है या टहनियां होती है, उन पर पत्तियां जो होती है वो क्या होती है, विन्यस्त होती है या स्थित होती है। तो पत्तियां जो है वो पौधे के तनों या शाखाओं पर किस प्रकार से विन्यस्त है, इस विन्यस्त होने के क्रम को ही हम क्या कहते हैं, पर्णविन्यास या phyllotaxy कहते हैं। देखिए ये क्वेश्चन पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और इसके पहले हमने प्रीवियस वीडियो में आपको शिरा विन्यास या वेनेशन कराया था तथा साथ ही साथ उसके प्रकार भी कराए थे। तो शिरा विन्यास भी आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो इन क्वेश्चनों को आप अच्छे से तैयार करिए और डेफिनेट रूप से कोई ना कोई क्वेश्चन पेपर में आपके पूछा जाता है। तो पर्णविन्यास आपको समझ में आ गया होगा कि जो पौधे की पत्तियां होती है तो वो पौधे के तने तने या शाखाओं पर किस प्रकार से विन्यस्त है, उनके विन्यस्त होने के क्रम को ही हम क्या कहते हैं, पर्णविन्यास कहते हैं, या हम क्या कहते हैं, phyllotaxy कहते हैं। अब चलिए phyllotaxy या पर्णविन्यास के प्रकारों को समझते हैं। तो देखिए phyllotaxy या पर्णविन्यास जो है यह मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। पहला है एकांतर यानी कि अल्टरनेट अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास, यानी एकांतर या अल्टरनेट इसको कहते हैं, तथा अचक्रीय यानी एसाइक्लिक phyllotaxy यानी अल्टरनेट आर असाइक्लिक phyllotaxy, और दूसरा है साइक्लिक phyllotaxy यानी कि चक्रीय पर्णविन्यास। तो देखिए यहाँ पे यदि हम देखें पर्णविन्यास के तो दो प्रकार है, पहला है एकांतर या अचक्रीय पर्णविन्यास और दूसरा है चक्रीय पर्णविन्यास। अब आगे चल के जो चक्रीय पर्णविन्यास होता है दोस्तों ये पुनः दो प्रकार का हो जाता है। उसमें से पहला प्रकार हो जाता है सम्मुख पर्णविन्यास, या इसको हम सम्मुख अध्यारोपित भी कहते हैं। तो देखिए सम्मुख पर्णविन्यास या इसको हम अपोजिट phyllotaxy कहते हैं। वहीं दूसरा होता है भ्रमिमय पर्णविन्यास। तो भ्रमिमय पर्णविन्यास दोस्तों इसको हम इंग्लिश में कहते हैं वोर्ड phyllotaxy. तो जो चक्रीय पर्णविन्यास होते हैं ये पुनः दो प्रकार के होते हैं, सम्मुख पर्णविन्यास और दूसरा है भ्रमिमय पर्णविन्यास। अब आगे चल के दोस्तों ये जो सम्मुख पर्णविन्यास होते हैं ये पुनः दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है सम्मुख क्रासित यानी इसको हम बोलते हैं अपोजिट डेकुसेट, और दूसरा है सम्मुख अध्यारोपित यानी अपोजिट सुपरपोज्ड। तो यहाँ, यहाँ पे हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास क्या होता है।
तो देखिए एकांतर या एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास यानी अल्टरनेट are acyclic phyllotaxy. तो देखिए अल्टरनेट phyllotaxy या एकांतर पर्णविन्यास क्या होता है? देखिए इस प्रकार के पर्णविन्यास में प्रत्येक पर्व संधि पर केवल एक पत्ती विकसित होती है। इसके एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं, जैसे गुड़हल, चाइना रोज, तंबाकू आदि। तो आपने गुड़हल या चाइना रोज का देखा होगा, जिसको हम हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस कहते हैं, इसका बोटेनिकल नेम होता है। तो गुड़हल में आप स्पष्ट तौर से देख सकते हैं कि उन पत्तियों के बीच में एक एक पत्ती का अंतर होता है, यानी डिफरेंस होता है, इसीलिए इसको हम एकांतर पत्ती कहते हैं। यानी एक पत्ती रहेगी, फिर उसके ऊपर अपोजिट साइड में दूसरी पत्ती रहेगी, फिर उसके ऊपर अपोजिट साइड में तीसरी तीसरी पत्ती रहेगी। तो इस प्रकार से एक एक पत्ती का अंतर रहता है। तो इस प्रकार के पर्णविन्यास में क्या होता है कि प्रत्येक पर्व संधि पर, यानी जो नोड होते हैं या पर्व संधि होते हैं, तो पर्व संधि से केवल एक ही पत्ती विकसित होती है। यह होता है एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास। तो यहां पे आप देख भी सकते हैं, जैसे यहां पास मान लीजिए हमारे पास कोई पत्ती है, तो ये तो क्या हो गई, शाखा हो गई, या हम कह सकते हैं शाखा या टहनी हो गई। अब इस ब्रांच पे ये तो क्या हो गई, ब्रांच हो गई, ये ब्रांच हो गई, ब्रांचेस हो गई। अब देखिए इन शाखाओं पर जो पत्तियां विकसित है, शाखाओं पर चूंकि क्या होते हैं, नोड और एंटी नोड होते हैं, तो जो नोड होती है यानी तनों में या शाखाओं में जो गांठ पाई जाती है जगह जगह पर, उसी को हम क्या कहते हैं, नोड या पर्व संधि कहते हैं। तो देखिए जगह जगह क्या होती है कि शाखाओं पर या तनों पर नोड पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, नोड पाए जाते हैं, जिनको कि हम क्या कहते हैं, पर्व संधि कहते हैं, पर्व संधि या नोड कहते हैं। तो पर्व संधि पर जो पत्तियां निकलेगी, हर एक पर्व संधि पर दोस्तों केवल और केवल कितनी पत्तियां निकलेगी, एक ही पत्ती विकसित होगी। जैसे यहां पे भी आप देख सकते हैं एक पत्ती, फिर आगे वाला जो यहां पे नोड या पर्व संधि है यहां पे भी एक पत्ती निकलेगी, फिर इसके अपोजिट साइड में आगे चल के फिर इसमें से भी एक पत्ती निकलेगी, फिर अगले नोड से या पर्व संधि से एक पत्ती निकलेगी। तो इस प्रकार से दोस्तों यानी कि शाखाओं पर जो पर्व संधियां पाई जाती है, यानी कि जो गांठ पाई जाती है, वहां से केवल और केवल एक ही पत्ती विकसित होती है। तो इस प्रकार के पर्णविन्यास को हम एकांतर, क्योंकि एक एक के अंतर में हो रहा है, देखिए यहाँ पे पत्ती है, फिर इसके एक अंतर यहाँ पे है, फिर इसके अपोजिट साइड में अगली पत्ती है, लेकिन उनके दोनों के बीच में एक पत्ती का अंतर है। तो इस प्रकार से इसको एकांतर पत्ती भी कहते हैं, या इसको हम क्या कहते हैं, एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास कहते हैं। अब इसको अचक्रीय क्यों कहते हैं, क्योंकि देखिए इसमें किसी प्रकार से घुमावदार पत्तियां नहीं है, यानी चारों ओर पत्तियां घुमावदार रूप में नहीं है, तो इसलिए ये क्या होते हैं, एकांतर होते हैं या अचक्रीय पर्णविन्यास होते हैं। तो इस प्रकार यदि पत्तियां व्यवस्थित है, मतलब प्रत्येक पर्व संधि से केवल एक ही पत्तियां यदि विकसित हो, तो ऐसी पर्णविन्यास को हम क्या कहते हैं, एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास कहते हैं।
अब पर्णविन्यास का दूसरा प्रकार है चक्रीय पर्णविन्यास, या इसको हम साइक्लिक phyllotaxy कहते हैं। तो चक्रीय पर्णविन्यास दोस्तों क्या होता है, इस प्रकार के पर्णविन्यास में प्रत्येक पर्व संधि पर दो अथवा अधिक पत्तियां एक चक्र बनाती है। तो देखिए चक्रीय पर्णविन्यास का मतलब है कि पत्तियां जो है एक नोड से दो पत्तियां निकलेगी या इससे ज्यादा पत्तियां भी एक नोड से विकसित हो सकती हैं या निकल सकती हैं। तो देखिए पत्तियों की संख्या के आधार पर बेसिकली यह दो प्रकार के होते हैं। तो देखिए इनमें क्या होता है कि पहला प्रकार तो होता है सम्मुख पर्णविन्यास और दूसरा होता है भ्रमिमय पर्णविन्यास। तो देखिए यहाँ पे अब हम एक एक करके समझेंगे कि चक्रीय पर्णविन्यास के दोनों प्रकार क्या होते हैं। तो चक्रीय पर्णविन्यास का मतलब है कि पर्व संधियों से शाखाएं जो है उनके पर्व संधियों से कि पर्व संधियों से दो या दो से अधिक भी शाखाएं, सॉरी दो या दो से अधिक पत्तियां भी विकसित हो सकती है। तो यदि किसी भी शाखा या तने के पर्व संधियों से दो या दो से अधिक पत्तियां विकसित होती हैं तो इस प्रकार की पत्तियों को हम क्या कहते हैं, चक्रीय पर्णविन्यास या साइक्लिक phyllotaxy कहते हैं। अब साइक्लिक phyllotaxy दो प्रकार की होती है, पहला है सम्मुख पर्णविन्यास या कि हम इसको क्या कहते हैं अपोजिट phyllotaxy, और भ्रमिमय पर्णविन्यास या इसको हम वोर्ड phyllotaxy कहते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो देखते हैं कि सम्मुख पर्णविन्यास या हम इसको कह सकते हैं अपोजिट phyllotaxy क्या होती है। तो देखिए सम्मुख पर्णविन्यास की यदि हम बात करते हैं तो क्या होते हैं कि जब प्रत्येक पर्व संधियों पर दो पत्तियां लगी होती है और ये एक दूसरे के सम्मुख होती हैं, यह दो प्रकार के हो सकते हैं। देखिए सम्मुख पर्णविन्यास का मतलब है कि यदि किसी भी शाखा या तने के जो गांठ या नोड होते हैं या पर्व संधियां होती है उनमें से यदि दो पत्तियां निकली है और एक दूसरे के समांतर है तो इस प्रकार की पत्तियों को हम क्या कहते हैं, इस प्रकार की पत्तियों की व्यवस्था को हम सम्मुख कहते हैं, सम्मुख पर्णविन्यास कहते हैं। तो यदि कोई भी पत्ती है, यदि वो शाखा से दो या दो, दो पत्ती निकल रही है और यदि वो दोनों पत्तियां जो है एक दूसरे के समांतर हैं तो ऐसे पर्णविन्यास को हम सम्मुख पर्णविन्यास कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे सम्मुख पर्णविन्यास जो है वो भी दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला इसमें से सम्मुख क्रासित और दूसरा है सम्मुख अध्यारोपित यानी अपोजिट सुपरपोज। तो देखिए यहाँ पे हम समझेंगे कि सम्मुख यानी जो सम्मुख phyllotaxy है या सम्मुख पर्णविन्यास है ये अब पुनः दो प्रकार के होते हैं। सम्मुख पर्णविन्यास का मतलब तो आपको समझ में आ गया होगा कि यदि पौधे के तने या शाखाओं की जो गांठ है या पर्व संधियां हैं उनमें से यदि दो पत्तियां एक दूसरे के समांतर निकली हुई हैं और दो पत्तियां यदि पर्व संधियों से निकले तो इस प्रकार के पर्णविन्यास को हम सम्मुख पर्णविन्यास कहते हैं। यहां पे आप समझ भी सकते हैं, जैसे मान लीजिए यहां पे क्या हो सकता है, जैसे मान लीजिए एक ये हमारे पास शाखा है कोई, अब इस शाखा से देखिए एक पत्ती इधर निकली है, चूंकि नोड मान लीजिए यहां पे है, यहां पे नोड है और यहां पे नोड है। अब इस नोड से भी दो पत्तियां निकली है, इस नोड से भी दो पत्तियां निकली है और एक दूसरे के समांतर है, इस नोड से भी दो पत्तियां निकली है और एक दूसरे के समांतर है। तो इस प्रकार की पत्तियों की व्यवस्था को हम क्या कहते हैं, सम्मुख पर्णविन्यास कहते हैं, क्योंकि एक दूसरे के सामने जो है पत्तियां निकली हुई है।
अब यहाँ पे जो सम्मुख पर्णविन्यास होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, पहला है सम्मुख क्रासित और दूसरा है सम्मुख अध्यारोपित। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं कि सम्मुख क्रासित पर्णविन्यास क्या होते हैं। तो सम्मुख क्रासित पर्णविन्यास जो होते हैं दोस्तों, इसको हम अपोजिट डेकुसेट भी कहते हैं, यानी इसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, अपोजिट डेकुसेट कहते हैं। तो अपोजिट दोस्तों यानी कि यहाँ पे उल्टा। और सीधे देखिए जब हम पर्णविन्यास की बात करते हैं तो सम्मुख क्रासित का मतलब क्या होता है, जब सम्मुख पर्णविन्यास में पत्तियों में उत्तरोत्तर जोड़े एक दूसरे के समकोण बनाते हैं, तब इस प्रकार के विन्यास को हम सम्मुख क्रासित कहते हैं और इस प्रकार के विन्यास को हम सम्मुख क्रासित पर्णविन्यास कहते हैं। और इसमें पौधे के शिखर से देखने पर, इसमें पौधे के शिखर से देखने पर सभी पत्तियां चार पंक्तियों में विन्यस्त दिखाई देती है। तो सम्मुख यहाँ पे दोस्तों सम्मुख क्रासित का मतलब क्या होता है कि यदि हम ऊपर से देखेंगे तो पौधे के शिखर से जब देखेंगे पौधे के ऊपर से तो सभी पत्तियां जो है चार पंक्तियों में विन्यस्त दिखाई देती है। यानी देखिए जब सम्मुख पर्णविन्यास में क्या होता है कि पत्तियों के उत्तरोत्तर जोड़े यानी पत्तियों के जो दोनों जोड़े हैं वो एक दूसरे से समकोण बनाते हैं, यानी एक दूसरे से 90 डिग्री के कोण पर स्थित होते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों ये ऊपर पौधे के शिखर से देखने पर आपको चार पंक्तियों में विन्यस्त दिखाई देते हैं। यहाँ पे हम आपको एग्जाम्पल के थ्रू दिखाते हैं। देखिए इसके कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे सदाबहार। सदाबहार आप लोगों ने देखा होगा, सदाबहार का जो पेड़ होता है जिसको हम बिनका रोजिया भी कहते हैं। इसके अलावा आपने तुलसी देखा होगा, आसिमम सेक्टम। तो देखिए तुलसी और सदाबहार इन दोनों में ही आपको देखने को मिलेगा क्या, सम्मुख क्रासित। आप अपने घरों में देखिएगा कि जो तुलसी का पौधा है उसमें आप पौधे के शीर्ष से देखिएगा, उसमें से आपको पत्तियां जो है वो चार क्रम में विन्यस्त, चार पंक्तियों में विन्यस्त दिखाई देंगी। और वो किस प्रकार से विन्यस्त दिखाई देंगी तो आप यहां पे देख सकते हैं, यहां पे आप देख सकते हैं किस प्रकार से। तो देखिए सम्मुख क्रासित यहां पे बनाइए, सी नंबर आपको दिख रहा है। तो सम्मुख क्रासित में क्या है, देखिए दोनों पत्तियां हैं, ये जो नोड या पर्व संधि है यहां से दो पत्तियां निकली है और दोनों पत्तियां जो निकली है वो एक दूसरे के कैसी हैं, समकोण यानी कि 90 डिग्री पर स्थित है। एक पत्ती चूंकि ऊपर की ओर गई है और दूसरी पत्ती अपोजिट साइड में इधर है। फिर इसके ऊपर की जो पत्तियां निकलेगी उनका डायरेक्शन भी दोनों का चेंज होगा, यानी जिस डायरेक्शन पे नीचे वाली दोनों पत्तियां हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या होंगे, ये ऊपर वाली दोनों पत्तियां होंगे। तो इस प्रकार से आपको ऊपर से देखने पर एक समकोण तो दिखेगा ही, साथ में साथ ही साथ में आपको वहां पे चार पंक्तियां विन्यस्त दिखाई देगी। आप घरों में जाकर के ट्राई कीजिएगा, जो तुलसी का पौधा है आप ऊपर से देखिएगा, उनकी जो पत्तियों का विन्यास होने का क्रम है, दो पत्तियां मान लीजिए आपको ऐसी दिखेगी, दो पत्तियां कैसी दिखेगी आपको ऐसी दिखेगी, फिर उसके बाद दो पत्तियां ऐसी दिखेगी। तो आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि दो पत्तियां कैसी ऐसी है, फिर अगली दो पत्तियां कैसी है ऐसी है, मतलब दो बाएं दाएं हैं यहाँ पे लेफ्ट राइट और फिर दो उसके उसके अपोजिट में है। तो इस प्रकार से यदि पत्तियां विन्यस्त है तो उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं यहाँ पे सम्मुख क्रासित, यानी कि सम्मुख क्रासित पर्णविन्यास।
अब चूंकि सम्मुख पर्णविन्यास का दूसरा प्रकार है सम्मुख अध्यारोपित, इसको हम कहते हैं इंग्लिश में अपोजिट सुपरपोज्ड। यहां पे आप ई बना लीजिएगा सुपरपोज्ड, तो अपोजिट सुपरपोज्ड। अब इस अपोजिट सुपरपोज्ड में यानी कि सम्मुख अध्यारोपित क्या होता है, तो देखिए जब किसी पर्व संधियों पर उपस्थित दोनों पत्तियां अपने ठीक, देखिए किसी भी पर्व संधियों पर उपस्थित जो दोनों पत्तियां होती है वो अपने ठीक ऊपर अथवा नीचे की पर्व संधियों में उपस्थित पत्तियों के तल में ही दो पल, पल, तल में ही हो तो वह पर्णविन्यास सम्मुख अध्यारोपित कहलाता है। और इसमें पौधे के शिखर से देखने पर पत्तियां दो पंक्तियों में विन्यस्त दिखाई देती है। जैसे इसका एग्जाम्पल है अमरूद, जामुन आदि। आप लोगों ने ग्वा, आप लोगों ने गुआवा यानी सीडियम गुआजेबा जिसका बॉटनिकल नेम होता है, आप लोगों ने जिसको ग्रामीण भाषा में बीही कहते हो, तो अमरूद में आप लोग देखोगे कि उसकी जो पत्तियां होती है बिल्कुल एक दूसरे के समांतर होती हैं। यानी सम्मुख अध्यारोपित पर्णविन्यास क्या कहता है कि आप शिखर से देखेंगे तो पत्तियां दो ही क्रम में विन्यस्त होगी और जो नोड से दोनों पत्तियां निकलेगी, तो जैसे मान लीजिए किसी एक नोड से, जैसे यहां पे आप देख सकते हैं ये है सम्मुख अध्यारोपित। तो सम्मुख अध्यारोपित में क्या है कि एक पर्व संधि से जो दोनों पत्तियां निकली है वो अपोजिट साइड में है एक दूसरे के, लेकिन जस्ट उसके ऊपर वाले जो नोड या पर्व संधियों से जो दोनों पत्तियां निकलेगी वो सेम उसी प्रकार रहेंगे उसी साइड उसी दिशा में, जो कि जो कि कैसे हैं नीचे वाले पर्व संधियों में है। तो ये एक क्रम से आपको दिखाई देंगे, यानी दो पत्तियां हैं, फिर इनके ऊपर दो पत्तियां आपको दिखाई देगी, फिर इनके ऊपर दो पत्तियां। तो इस प्रकार से यदि अपोजिट रूप में यानी एक दूसरे के विपरीत और एक दूसरे के ऊपर यदि पत्तियां एक क्रम में विन्यस्त है तो इस प्रकार की पत्तियों को हम क्या कहते हैं, सम्मुख अध्यारोपित यानी अपोजिट सुपरपोज्ड कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यहां पे आपको सम्मुख अध्यारोपित और सम्मुख क्रासित जो पर्णविन्यास है यानी सम्मुख पर्णविन्यास जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद है आखिरी यानी भ्रमिमय पर्णविन्यास। तो चक्रीय पर्णविन्यास जैसा कि हमने आपको बताया था कि दो प्रकार के होते हैं। चक्रीय पर्णविन्यास में पहला था सम्मुख पर्णविन्यास और दूसरा होता है भ्रमिमय पर्णविन्यास, या इसको हम क्या कहते हैं वोर्ड phyllotaxy. तो देखिए वोर्ड phyllotaxy क्या होती है, जब प्रत्येक पर्व संधि पर दो या दो से अधिक पत्तियां एक चक्र या भ्रमि में लगी हों, चक्र या भ्रमि में लगी हों तो इसे हम भ्रमिमय पर्णविन्यास कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है हाइड्रिला कनेर, जिसको कि आप नेरियम कहते हैं, और इस, और आदि इसके कई सारे एग्जाम्पल हैं। तो देखिए यदि हम बात करें भ्रमिमय पर्णविन्यास की, तो नाम से स्पष्ट है कि भ्रमिमय मतलब एक घूमा हुआ चक्र, तो यानी चक्रीय पर्णविन्यास का चूंकि एग्जाम्पल है तो पर्व संधियों से दो या दो से अधिक भी क्या हो सकते हैं, और बेसिकली दो से अधिक ही पर्ण, दो से अधिक ही पत्तियां निकलती हैं, इनकी नोड या पर्व संधियों से दो से अधिक पत्तियां निकलती है, और दो से जो अधिक पत्तियां होती है वो पत्तियाँ एक चक्र में व्यवस्थित होती है, यानी एक गोलाकार चक्र के रूप में व्यवस्थित होती हैं, जिस कारण से इसको हम क्या कहते हैं, भ्रमिमय पर्णविन्यास कहते हैं। आप वैसे भी देखोगे जल जल में जैसे भ्रम भ्रमिमय टाइप का उत्पन्न हो जाता है, गोलाकार एकदम से गोले गोले कई सारे बन जाते हैं, तो उसका मतलब यहीं पे है कि भ्रम के जैसे, यानी कि एक भ्रमर के जैसे जो धारा है वो उत्पन्न हो जाती है। उसी प्रकार पत्तियों में क्या होता है कि नोड से जो पत्तियाँ निकलती है वो चारों तरफ से निकलती है और आपको एक गोलाकार चक्र के रूप में दिखाई देती है, जिस कारण से इसको हम क्या कहते हैं, भ्रमिमय पर्णविन्यास कहते हैं, या इनको हम वोर्ड phyllotaxy कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ये पर्व संधि है, इस पर्व संधि से यहाँ पे पाँच शाखाएँ या पाँच पत्तियाँ जो है यहाँ से विकसित है, एक दो तीन चार और पाँच। तो इस पर्व संधियों से देखिए यहाँ पे पाँच पत्तियाँ विकसित है और पाँचों पत्तियाँ एक दूसरे के गोलाक्रम गोलाक्रम चक्र के रूप में उपस्थित है, यानी एक भ्रमर के रूप में उपस्थित है। इसलिए इन, इस प्रकार के यदि पत्तियों की व्यवस्था है तो इस प्रकार के पत्तियों के व्यवस्थित होने के क्रम को हम भ्रमिमय पर्णविन्यास या वोर्ड phyllotaxy कहते हैं। और इसके ऊपर वाली पर्व संधि में भी आप देख सकते हो कि चार से पाँच पत्तियाँ विकसित हुई है और वो एक भ्रम के रूप में यानी एक चक्र के रूप में व्यवस्थित है। तो इस प्रकार के भ्रमिमय पर्णविन्यास को हम, इस प्रकार के पर्णविन्यास को हम भ्रमिमय पर्णविन्यास कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि पर्णविन्यास या phyllotaxy क्या होते हैं, आपको phyllotaxy के जो भी प्रकार हैं, एकांतर अथवा अचक्रीय पर्णविन्यास और चक्रीय पर्णविन्यास के सभी के सभी प्रकार और उनके एग्जाम्पल आपको समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।